फिंगर प्रिंट्स ते फ्यूचर बनाने का दावा कौन और क्यों कर रहा है और इस दावे में कितना तम है क्या उंगलियों के निशान में लिखी है आपके बच्चे के भविश्य की कहानी क्या अंगोठे की च्छाब बता सकती है कि आपका बच्चा डॉक्टर बनेगा या इंजीनियर तो इस टेस्ट में हम फिंगर प्रिंट्स के एनालेसिस से नौ टाइप्स की इंटेलिजन्स जो हर बच्चे में पाई जाती है क्या एक टेस्ट बच्चे के करियर के हर सवाल का जवाब मादा पिदा को दे सकता है आखिर फिंगर प्रिंट्स का टेस्ट कैसे पढ़ लेता है आपके बच्चे की दिमागी ताकर एक चीज होती है कि जैसे कहते है लेफ्ट राइट ब्रेन पोटेंचिल जैसे कि सम पीपल आवेरी लॉजिकल और कुछ लोग जो होते है जादा इमोशनल होते है जादा क्रेटिव होते है अपनी चीज़े करने के तरीके में तो ये चीज़ भी हम परिंट्स को बता सकते है एक दिलचस्प दावा है जो सामने आया है फिंगर प्रिंट से फ्यूचर बताने के इस दावे पर बात करने के लिए मुंबई से हमारे साथ हैं एडिफिल लैप्स के सीईओ नितेश कावडे इनी की फिर्म ये टेस्ट करती है इसके अलावा स्टूडियो में हमारे साथ है के लाश अस्पताल के नियूरो सर्जन डॉक्टर वरुन भारगव इन दोनों भेमानों से हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दें पुराने जमाने से ही हाथों की रेखाई पढ़कर पंडित आपके बच्चों का भविश्य बताते रहे हैं लेकिन अब देश म यह आपको सबसे पहले इस रिपोर्ट में बताते हैं कि बच्चे अपने टेलेंड का सही जगा और पूरी तरह से इस्तेमाल कर सके हैं कि कुछ लोगों को सुनकर पढ़ना अच्छा लगता है कुछ लोगों को जो एक्सपेरिमेंट करके या करके पढ़ना अच्छा लगता है करने पड़ती पहले स्केन के जरिये दस उंगलियों के निशान दिये जाते हैं जिसमें 15 से 20 मिनट लगते हैं फिर इन निशानों को सिंगापूर भेजा जाता है और वहाँ से कुछ दिनों के अंदर ही आती है 25 पन्नों की एक रिपोर्ट जिसके बाद रिपोर्ट के आधार पर बच्चों के साथ माता पेता की काउंसलिंग की जाती है यह जो हमारे फिंगर्पिंट स्कैनर है इनके द्वारा बच्चे के पूरे 10 फिंगर्पिंट के फिंगर्पिंट हम अपने कंप्यूटर सेव करते हैं उसके बाद जैसे आप देखो गए यह जो individual finger prints यहाँ save किये गए है इन finger prints का analysis होता है analysis का मतलब क्या है कि इस finger का fingerprint का pattern कौन सा है for example इस pattern को हम अपने technical language में कहते है this is an ulnar loop तो ulnar loop में कितने ridges है उसके बाकी के characteristics क्या है यह दो stages का analysis होने के बाद जो further detail analysis है उसके लिए यह finger prints को हम अपने सिंगापूर के back office में भेजते है वहाँ से detail analysis के बाद हमें 25 pages का report ready होके आता है जिसके basis पे हम counseling कंड़क करते है आप सोच रहे होंगे कि भला finger prints में career की कहानी कैसे चुपी हो सकती है इस test को करने वाले जानकार पूरी तकनीक को विग्यानिक मानते हैं उनके मताविक fingerprints को अगर सुक्षमता से देखा जाए तो दिमाग के कई हिस्सों के विकास के बारे में जानकारी मिलती है जिसके आधार पर ही बच्चों के career के बारे में सला दी जाती है यही नहीं टेस्ट में बच्चों की handwriting के data का भी इस्तेमाल किया जाता है कुछ handwriting होती है जो उपर की तरफ जाती है यह handwriting आप देख रहे हैं यह सीरी है कुछ उपर की तरफ जाती है कुछ सीरी जाती है और कुछ नीचे की तरफ जाती है यहाँ से आपको पता चलता है कि आपका future outlook कैसा है जिनके handwriting उपर की तरफ जाती है ये अपने future के बारे में positive होते है जिनकी handwriting सीधी होती है ये अपने future के बारे में settled होते है और जिनकी handwriting नीचे जाती रहती है वो अपने future से डरते रहते है हम लोग अभी for example ये जो लड़की है इनका straight था हम लोग निनको recommend किया कि आप handwriting को जान पूछ को उपर लेके जाएए और अपने आपको एक affirmative signal दीजिए Thumrul और Edify Lab की दो कमपनियां मिलकर मुंबई समेत पूरे महाराष्ट में इस test की सुविधा महिया कराती है कमपनी का दावा है कि अब तक हुए test में खरीब 96 फिसेदी नतीजे सही है आगे आपको बताएंगे उन लोगों की कहानी जिन्होंने अपने बच्चों के करियर को सवारने के लिए इस तकनीक का सहरा लिया क्या ये तकनीक उनके काम आपाई संदीब चौधरी, इंडिया टीवी, मुंबई चले अपने इन रिपोर्ट के जरिये हमने आपको इस तकनीक के बारे में कुछ समझाने की कोशिश की इस वक्त हमारे साथ खास महमान मौजूद है मुंबई से हमारे साथ एडिफी लैप्स के CEO नितेश गावरे हैं अपने आपके बारे साथ ही कैलाश हस्पताल के नियूरो सरजन डॉक्टर वरुन भारगव इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है अब गावरे साब सबसे पहले मैं आपके पास ही आना चाहूंगी इस वक्त हम एक ऐसे समाज में रह रहे हैं जब हम गौड पार्टिकल की बात करते हैं यानि साइंस में भी एक कदम आगे बढ़कर हम इन चीजों को भी वैल्यू करते हैं ऐसे में आपकी लैब में जो दावा किया है यकीनन वो गर्व की बात है खुशी की बात है एक दिल्चस्प concept लेकर आप सामने आए हैं सबसे पहले मैं आप से जानना चाहूंगी कहां से ये idea generate हुआ और कितना आप इसको देखते हैं कि इसका असर कितने लोगों पर हो पाएगा सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि ये test हम लोगों ने मैं खुद पर ट्राई किया था जैसे मैं खुद 10th standard में मुझको 83% आये थे तो मैंने सोचा marks बहुत अच्छे आये हैं इसलिए मैंने science लिया junior college के लिए उसके बाद मुझे 12th standard में जब 96% आये तो मैंने electronics engineering किया electronics engineering करने के बाद मैंने observe किया कि सारे जो हुशार बच्चे हैं वो MBA कर रहे हैं उसके बाद मैंने MBA किया MBA करने के बाद मुझे day zero पे placement मिल गई इंडिया के सबसे बड़े bank में 20 साल वहाँ पर मैं manager का काम कर रहा था bank बहुत अच्छी थी, job बहुत अच्छा था बट कहीं पर जो एक खुशी मिलती है काम करने में या एक खुशी जो job satisfaction होती है वो नहीं मिल रही थी तब जाकर मैंने बहुत research किया और पता किया कि किस तरह से कोई अपना career find out कर सके और तभी Thumrul company ने ये concept इंडिया में launch किया था उनसे मेरे बात हुई और मैंने अपने fingerprints के scan दिये जिसमें सिर्फ ये वाले जो part होते हैं एक मैं आपको clarification देना चाहता हूँ dermatoglyphics and astrology ये दोनों अलग-अलग sciences है यहाँ पर हम लोग सिर्फ ये वाले part के scan लेते हैं उसे हम लोग Singapore भीचते हैं जब चार दिन बाद मेरा report आया तो report में पता चला कि मेरा जो logical intelligence है जो पढ़ाई में काम आता है जो very good था और जो मेरा interpersonal intelligence है जो बात करने में समझाने में आता है वो excellent था और report ने मुझे बताया कि आपको HR training या teaching field में होना चाहिए उसी वक्त मैंने अपना job से resignation देके edify labs start किया जहां पर हम लोगों ने training और बच्चों के लिए assessment शुरू किया और आज 3 साल के बाद हम लोगों ने कुछ 22,000 parents 12,000 students 5,000 corporate professionals इन लोगों के training किया है कम से कम 8,000 लोगों के ये assessment किये है जहां पर हम लोग को 98% के ऊपर satisfaction ratio मिला है ये करने पर मुझे ये पता चला कि जिस test का फाइदा मुझे हुआ 25 साल में मेरा career find out करने में अगर वही test हम लोग बच्चों के लिए किये जाए at a very young age तो उनकी जो schooling है उनका जो college है उनका जो graduation है उनका जो port graduation है सब उसी में होगा जिनमें उनका potential है बिल्कुल यानि आप कहरे हैं कि भविश्य में decisions लेने में अपने career को बनाने में या कोई और decisions लेने में आपको आसानी होगी इसके नतीजों के आधार पर हमारे साथ कैलाश अस्पताल के सर्जन डॉक्टर वरुन भार्गव भी है भार्गव साब एक science expert की तौर पर अगर मैं सवाल आप से पूछू हाला कि यह तो इनकी lab ने दावा किया है इसलिए उन्होंने इसके फाइदे नुकसान हमें बताए लेकिन आप इसे किस तरह देखना है कितना प्राक्टिकल है यह देखिए यह एक अनुसंधान का विशे है कारण यह है कि यदि हम scientific ड्रस्टी से देखें या हम पुराने जो एक्जांपल से आट से डाई अजार वर्ष पूर भी महात्मा बुद्ध की पाउं की रेखाओं को देख करके का यह चक्रवर्ती संब्राट बनेंगे हाला कि वो संब्राट धर्म के बन गए या बहुत सारे पामिस्ट है वो अंगुष्ट से ग्यान देते हैं कि अंगुष्ट से ही हम अब पूरी रेखाओं से सब कुछ बतला सकते हैं लेकिन जहां तक ब्रेन की इंटेलिजेंस का संबंद है वो और फिंगर प्रिंट्स इनके बीच में कोई जुडाव है या नहीं है हम आपको बता रहें फिंगर प्रिंट्स से फ्यूचर बताने वाली मशीन के बारे में फिंगर प्रिंट्स से हेमल अपने करियर के लिए कनफ्यूज रहती थी उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि किस फिल्ड में वो अपने टेलेंट को अच्छे से इस्तिमाल कर पाएंगी हेमल की मा कश्मीरा ने रुख किया थमरूल का DMIT टेस्ट कराए गया अब बेटी हेमल समेथ मा का भी दावा है कि टेस्स से यकीनन उनका आत्मश्वास बड़ा है जो गोल उसको जो अच्छे करना है इसके बारे में इतना वो स्ट्रॉंग नहीं कि मुझे किस में जाना है विछ फिल्ड विल बेटर फोर में तो उस गाइडन्स के लिए हम लोग नहीं आना पसंद की संदूश ने आप गईडना है तो मैं फाइन्स में ही MBA करने वाली थी specialization तो यह test के पहले में कुछ doubts थे what I should take कि मेरी interest इतना था नहीं finance में तो मैंने test करवाया उसमें मेरी learning style as well as learning for HR और admin के लिए beneficial बताया मुझे तो उसके related मैंने मेरा specialization finance से HR में बदला पागर्व मैं अब गावरे जी से final comment लो उससे पहले एक short comment आप से दिलेना चाहूंगे कि सवाल इस technique पर उठाए गए क्या आपको भी लगता है वाकई यह बहुत subjective है बच्चों के career को decide करने को लेकर देखे साब intelligence जो है वो तो test मैंने वज्यानिक कर सकते है intelligence quotient होता है 70 से 130 लेकिन एक बात यह जरूरी है कारियर काउंसलिंग भी कि बच्चा क्या चाहता है उसकी किस तरफ रोजान है जैसे बड़े बड़े इंजीनियर्स हैं अच्छे क्रिकिटर श्रीकांत या निकले जिनका इंट्रेस्ट दूसरी चीज में था intelligence अलग चीज थी तो एक इंट्रेस्ट बहुत जरूरी है intelligence के साथ 70 से 130 के बीच की range होती है सबी वेक्तियों की age के हिसाब से तो उत्रा जान लेना बहुत होता है और उसके लिए कुछ टेस्ट होते हैं जिसके दुआरा जान लिया जाते है आपने point रेस किया जरूरी नहीं है कि intelligence के जरीए आप किसी के career को decide करने में तकनीक के जरीए काव्याब हो पाएं ये कुछ subjective हो जाएगा गावरी जी तमाम सवाल उठे तकनीक के ओपर अब आप से इसका जवाब I completely agree with doctor जो हमारे साथ है हम लोग भी जब हमारे हाँ पर बच्चे assessment करने आते हैं तो हम तीन जगाओं पर काम करते हैं पहला उनका potential दूसरा उनका personality और तीसरा उनका interest potential के लिए हम लोग biometric scan यूज करते हैं आज से जब तीन साल पहले हम लोग ने company start कि और जब हम बच्चों को और parents को help करते थे तो हम लोग ने observe कि बहुत सारे parents और बच्चे confused है क्या करना है parents को मालूम नहीं है कि बच्चा किसमें अच्छा है करना शुरू किया है तो biometric से हमको मिलता है बच्चे का potential जो वो inborn, जनम से कुछ potential लेके आया है फिर 12 साल के बच्चों के लिए हम लोग handwriting analysis करते हैं जहां से उनके subconscious mind के signal study के जाते हैं जो उनकी personality बताती है और third or most important potential और personality के साथ-साथ जो हम लोग एक घंटे का counselling करते हैं उसमें हम लोग बच्चे के साथ बात करके interest find out करते हैं और at the end career या education जो भी select करना है वो interest पे होता है आज के दिन में अगर बच्चे के पास 400 career options है potential और personality assessment करने से ये 400 options चार्ज अच्छे हो जाते हैं यहाँ पर एक clarification दिया पूरा एक इसका overview दिया इस तक्नीक का मुझे अभी बात यहाँ पर यह पूरा decision यहाँ पर conclude करना होगा आप दोनों का शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में जोडने के लिए तो आप बचाएए आपको पढ़ने मन लगता है नहीं लगता अगर आपकी कोई पढ़ रहा हो तो आपको अमल करें का पढ़ने मन लगता है तो आपको आपको कि वो जो शंप्राएए हैं जिमाद वो पता है प्यक्ते आप पढ़ो जन्दी आदो जन्दी आदो